नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे जो भी यूनिवर्सिटी व कॉलेज के जो छात्र हैं उनकी परीक्षा यानी कि सेशन 2021 और 22 के सेशन में जो भी परीक्षाएं जिन भी छात्रों के होने वाली हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं। साथ में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ उनका आंसर भी हम बताएंगे आप सभी को, तो ध्यान समझिएगा। ये जो सारे क्वेश्चन हैं पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हुए हैं और टॉप लेवल के क्वेश्चन हैं, तो ध्यान से एक एक क्वेश्चन समझिएगा। वीडियो में आगे बढ़ेंगे और भी बहुत सारी जानकारी है। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए ये भी मैं बता दूं कि इस चैनल के माध्यम से BA, BSc, BCom first year, second year, third year सभी छात्रों की तैयारियां एग्जाम की कराई जाएंगे, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा लोग, लोग इस चैनल पे ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि अभी भी क्लास नंबर फिफ्थ है, अभी ज़्यादा लेट नहीं हुआ, तो जल्दी से जल्द ज्वाइन हो जाइए, ठीक है। वीडियो को शेयर करिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हम आपको बताते हैं, ठीक है। ए, वीडियो में आगे बढ़ेंगे, हम आपको बता दें ये भी कि आज की इस वीडियो में जो हम बात करेंगे वो बात करेंगे बीए के जितने भी छात्र हैं, ठीक है, बीए के भी जितने भी छात्र हैं जिनका सब्जेक्ट हिंदी है उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सारे क्वेश्चन होने वाले हैं। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A Hindi मॉडल क्वेश्चन के बारे में। जो बीए में आप सभी को मालूम हिंदी के दो सब्जेक्ट होते हैं, यानी कि दो पेपर होते हैं। जब हिंदी का आप पेपर देने जाएंगे तो उसमें फर्स्ट और सेकेंड, यानी कि एक दिन आप सभी का फर्स्ट पेपर होगा, दूसरे या तीसरे दिन आप सभी का सेकेंड पेपर होगा। तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे फर्स्ट पेपर के बारे में। तो फर्स्ट पेपर में सूरदास जी से संबंधित जितने भी कोई लगभग क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में, अगर आप ये सूरदास जी से संबंधित जितने भी क्वेश्चन मैं बताने वाला अगर ध्यान से समझेंगे तो पाँच छः नंबर आपके क्लियर हो जाएंगे जो भी एग्जाम में पूछे जाते हैं इनसे संबंधित क्वेश्चन, यानी कि सूरदास जी से। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और एक एक क्वेश्चन पढ़ते हैं और उसका उसका आंसर भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं। ध्यान समझिएगा, बहुत टॉप लेवल के क्वेश्चन है। पहला क्वेश्चन है कि सूरसागर की रचना है, ऑप्शन मिल जाएगा तुलसीदास, कबीरदास, सूरदास, जायसी। यानी कि इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि सूरसागर एक कृति है, एक रचना है जिसके रचनाकार कौन है। तो ऑप्शन इसी तरह आपके एग्जाम में जब होगा तो दे दिए जाएंगे। ओएमआर सीट पे आप सभी के एग्जाम ज़्यादातर हो रहे हैं first year वाले, ठीक है। हालांकि कई कई यूनिवर्सिटी में रूल्स अलग हैं, लेकिन उनके बारे में अन्य डे बात करेंगे। जहाँ पर ओएमआर सीट पे एग्जाम होने वाले हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, मैं आपको बता दूं कि जो सूरसागर है वो सूरदास जी की रचना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी नंबर हो जाएगा। ओके, ध्यान समझिएगा, सी नंबर। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि सूरसागर में कितने पद हैं। देखिए जो सूरदास जी हैं उनकी जो सूरसागर, ठीक है, कृति है या फिर आप कह सकते हैं उनकी रचना है, उसमें कुल कितने पद हैं। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है। तो ऑप्शन मिल जाएंगे ग्यारह सौ, पाँच हज़ार, उनचास सौ छत्तीस और डी नंबर ऑप्शन है एक सौ बीस। तो आप का इस क्वेश्चन का आंसर बताना है, जिन छात्रों को मालूम बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि सूरसागर में जो पदों की संख्या है वो है उनचास सौ छत्तीस, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। ओके, ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं हम। आपकी जानकारी के लिए भी हम बता दें कि कुछ वर्ड अगर क्वेश्चन जो सीरीज में स्टार्ट क्लास स्टार्ट करता हूँ तो इसमें कुछ वर्ड टाइप करने मिस हो सकते हैं, कुछ को जल्दबाजी में कुछ क्वेश्चन का आंसर वो रॉन्ग हो सकता है, तो आप लोग कमेंट में बता दीजिएगा, ठीक है, अपने अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है कि सूरदास ने सूरसागर में कितने भ्रमर गीत की योजना की है? नंबर एक पाँच, बी नंबर तेरह और सी नंबर पंद्रह और डी नंबर तीन। तो सूरदास जी ने सूरसागर में भ्रमर गीत की जो योजना की है उनकी जो संख्या है वो है तीन। इसलिए क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा डी नंबर ऑप्शन। ओके, कौन ऑप्शन हो जाएगा? डी नंबर। ठीक है, टिक कर दीजिए रेड कलर से, वही राइट आंसर हो जाएगा। ये देखिए, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा कि उद्धव गोपियों को किसकी शिक्षा देने आए थे? नंबर एक है प्रेम का, ज्ञान का, भक्ति का, इनमें से कोई नहीं। तो उद्धव जी जो गोपियों को, सॉरी, उद्धव गोपियों को किसकी शिक्षा देने आए थे? ऑप्शन आपको मिली गए। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ज्ञान का। उद्धव जी ये जो सूरदास जी हैं उनकी एक कृति है या फिर कह सकते हैं आप रचना है जिसमें गोपियों और उद्धव यानी श्री कृष्ण और उनके जो भाई हैं, ठीक है, उनका ध्यान मुझे नाम नहीं ध्यान आ रहा, बलराम जी, ठीक है, तो उसके बारे में एक कृति है या फिर रचना है, उसके बारे में इन्हें डिटेल में बताया गया है। तो ये क्वेश्चन वहीं से लिया गया है, ठीक है, तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा। ये क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर ज्ञान का। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। लिखा है कि डॉक्टर नागेंद्र सूरदास का जन्म स्थान कहाँ मानते हैं? काशी में, सीही में, सोरो में और शाहजहाँ में। ठीक है, सूरदास जैसे कवि, जैसे सूरदास, रहीम दास, तुलसीदास, कबीरदास, ये जैसे जो कवि हैं इनकी जो जन्म स्थान की और जन्म की सन की बहुत सारी अलग अलग मत, ठीक है, अलग मतभेद हैं लोगों के। कोई बोलता है कि इनका जन्म यहाँ पर इस डेट में हुआ था, कोई बोलता है इनका जन्म इस डेट में यहाँ पर हुआ था। तो वहीं पे बात उठती है कि डॉक्टर नागेंद्र के अनुसार सूरदास का जन्म कहाँ माना जाता है या कहाँ मानते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा option number option number B, C ही में। ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि सूरदास में कितने स्कंध हैं? सूरदास में कितने स्कंध हैं? तो ऑप्शन इस इसमें मिल जाएंगे पचास, अट्ठारह, बारह, पंद्रह। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बारह, यानी कि सी नंबर। टिक कर लीजिए। ओके, आप टिक कर लीजिएगा बारह नंबर, सी नंबर। ओके, अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी सूरदास का जन्म कहाँ मानते हैं? तो अभी आपने ऊपर पढ़ा था नागेंद्र जी, इनका जो जन्म है वो सिंही में मानते हैं, लेकिन डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी इनका जन्म कहाँ मानते हैं? रामघाट, तुलसीदास, रुनकता, बोध गया। तो डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी इनका जो जन्म है वो रुनकता में मानते हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। ओके, अगला क्वेश्चन है कि अवगति गति कछु कहत न आवे पंक्ति किसकी है? कबीरदास की, रहीमदास की, सूरदास की, तुलसीदास की। तो अवगति गति कछु कहत न आवे पंक्ति है वो है श्री सूरदास जी की, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि साहित्य लहरी किसकी रचना है? तो आपको ऑप्शन दिए गए हैं, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सूरदास। साहित्य लहरी भी सूरदास की ही रचना है। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। लिखला कि सूर सारावली में कितने छंद हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, एग्जाम में कई बार आया भी है ये क्वेश्चन, तो ध्यान से समझिएगा। ऑप्शन मिल जाएगा पंद्रह सौ, सत्रह सौ, पचास सौ और लास्ट ऑप्शन है ग्यारह सौ सात। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी ग्यारह सौ सात। सूर सारावली में जो छंदों की संख्या है वो ग्यारह सौ सात है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़े। लिखा है कि सूर सागर किसकी रचना है? आप सभी को राइट आंसर मालूम है कि सूरदास जी की ही है। अगला क्वेश्चन है कि सूरदास का काव्य रूप क्या है? तो ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं, खंड काव्य, महाकाव्य, प्रबंध काव्य और गीत काव्य। तो सूरदास जी का, ठीक है, जो काव्य रूप है वो है ऑप्शन नंबर, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा प्रबंध काव्य, यानी कि C number. Okay, C number पर टिक करते हैं। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लगा लिखा है कि सूरदास के गुरु कौन थे? नेक्स्ट आप नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि सूरदास के गुरु कौन थे? नंददास, रहीमदास, वल्लभाचार्य, निम्न में से कोई नहीं। तो जो सूरदास जी के गुरु थे वो श्री वल्लभाचार्य जी थे, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर सी हो जाएगा। तो ध्यान से समझिएगा, ये भी बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है, एग्जाम में कई बार रिपीट भी हुआ है कि सूरदास जी के गुरु का क्या नाम था? वल्लभाचार्य। ओके, अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़े। लिखा है कि अष्टछाप के कवि कौन है? मूलक दास, केशवदास, सूरदास, रहीमदास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, ठीक है, अष्टछाप के कवि कौन है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी देखते हैं, आप लोग दे पाएंगे कि नहीं इस क्वेश्चन का राइट आंसर। ठीक है, ये क्वेश्चन आप पे है, क्योंकि मैं आपको बता दूं, आप सभी को मालूम ही होगा कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। इस वीडियो में हम किसकी बात कर, किसके बारे में बात कर रहे हैं तो आप समझ गए होंगे। इसका आंसर आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा। ठीक है, ऑप्शन आप सभी के सामने है, मूलक दास, केशवदास, सूरदास, रहीमदास। साथ साथ मैं आपके जानकारी के लिए ये भी बता दूं कि ये बहुत ही टॉप लेवल का क्वेश्चन है। मैं गारंटी के साथ कह सकता हूं कि अष्टछाप से संबंधित जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, अगर आप पढ़ के जाएंगे तो आपके कम से कम सात से आठ नंबर क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि हिंदी फर्स्ट पेपर में अष्टछाप से संबंधित कम से कम छः सात क्वेश्चन, आठ क्वेश्चन तो पूछे ही पूछे जाते हैं। तो ये आप लोग समझ लीजिएगा कि आप लोगों के कितने नंबर क्लियर होने वाले हैं।
अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। लिखा है कि साहित्य लहरी की विषय वस्तु क्या है? नंबर एक है छंद, बी नंबर है रस और सी नंबर नायिका भेद, डी नंबर शब्दकोश। तो साहित्य लहरी की जो विषय वस्तु है, ठीक है, वो है नायिका, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी, नायिका भेद। ओके, टिक करते हैं नायिका भेद पे। अगला क्वेश्चन है कि सूरदास को किस रस का सम्राट कहा जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये। सूरदास को किस रस का सम्राट कहा जाता है? संत रस का, वियोग रस का, वात्सल्य रस का, डी नंबर संयोग श्रृंगार का। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, वात्सल्य। अगला क्वेश्चन है, साहित्य लहरी की रचना कब की गई? साहित्य जो लहरी जो श्री सूरदास जी की एक रचना या फिर कृति है, इसकी जो रचना है वो किस सन में की गई थी? ऑप्शन आपको मिल ही जा रहे हैं, आप पढ़ लीजिए। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 1550 में। ओके, अगला क्वेश्चन है कि सूरदास ने कृष्ण के किस रूप का चित्रण किया है? आप सभी को मैं जानकारी के लिए बता दूं कि सूरदास जी की जितनी भी लगभग कृतियां हैं वो श्री कृष्ण जी से संबंधित हैं, ठीक है। तो ये आप एक तरह का ये भी क्वेश्चन आता भी है, कह भी सकते हैं और बनता भी है। सूरदास जी कृष्णा सही शाखा के प्रमुख कवि हैं, ठीक है। तो ये भी आगे क्वेश्चन हम बताएंगे क्या क्वेश्चन बनेगा, लेकिन कृष्णा सही शाखा के जो कवि हैं वो श्री सूरदास जी हैं। तो सूरदास जी ने ज़्यादातर जो रचनाएं हैं वो कृष्ण जी के ऊपर ही बनाई हैं, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन मिल ही जा रहे हैं, योगेश्वर, लोकरंजक, नागेश्वर और लोकरक्षक। राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा लोकरंजक, यानी कि बी नंबर, टिक करिए। ओके, अगला क्वेश्चन है कि सूर सारावली की रचना संसार को किसका रूपक मानकर की गई? सूर सारावली की जो रचना है संसार को किसको रूपक मानकर की गई? होली को, दिवाली को, दशहरा को, इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा होली को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि गोकुल सबे गोकुल उदासी, गोकुल सबे गोकुल उदासी पंक्ति किसकी है? मीराबाई, कृष्णदास, तुलसीदास, सूरदास। राइट आंसर आप सभी को मालूम है कि सिंपल है। इस वीडियो में हम किसके बारे में बात कर रहे हैं? श्री सूरदास जी के बारे में। राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। लेकिन आपके एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे वो मिक्स आएंगे, कुछ तुलसीदास के रहेंगे, कुछ कबीरदास जी के, कुछ रहीम दास जी के, कुछ सूरदास जी के और कुछ घनानंद और भी बहुत सारे कवि हैं जिनसे संबंधित मिक्स क्वेश्चन आएंगे। तो आप लोग कंफ्यूज मत होइएगा, इसीलिए आपको समझना होगा क्वेश्चन को, ठीक है, कि गोकुल सबे गोकुल उदासी पंक्ति किसकी है। यहाँ तो मैं इंडिविजुअल श्री सूरदास जी की बात कर रहा हूँ तो आप लोग समझ जाएंगे कि हाँ सूरदास जी हैं, लेकिन वहाँ जब मिक्स क्वेश्चन आएंगे तो आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से समझा करिए। ओके, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा आप सभी को मालूम है कि क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तो आप लोग डी डी पे टिक कर दीजिए। ठीक है, तो दोस्तों सूरदास जी से संबंधित टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन इस वीडियो में मैंने इंक्लूडेड किए थे। हालांकि और भी बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं सूरदास जी से संबंधित, उनको मैं अगले आने वाले दिनों में जब वीडियो बनाऊंगा फुल ट्वेंटी सॉरी फिफ्टी या फोर्टी क्वेश्चन की, तो उसमें बताऊंगा। ठीक है, तो आप लोग उसका वेट करिए, क्योंकि अभी आप लोग थोड़ा थोड़ा नॉलेज गेन करिए, यानी कि थोड़ी थोड़े क्वेश्चन समझिए, जिससे आप लोगों को ज़्यादा बोरिंग ना हो और आसानी से समझ में भी आ जाए। ठीक है, आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, कुछ पूछना है तो कमेंट करके पूछेगा। ठीक है, हम उसका रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। और साथ साथ में आपकी जानकारी के लिए बता दें, जल्द ही हमने हम एक ई बुक लॉन्च करने वाले हैं जिसमें टॉप लेवल के क्वेश्चन इंक्लूडेड होंगे, जो कि आपके एग्जाम के लिए पूरी तरह सफलता वो प्रोवाइड करेगा। यानी कि वो इस ई बुक में हिंदी के सभी क्वेश्चन जितने भी एग्जाम पूछे जाने वाले हैं उस टॉप लेवल के क्वेश्चन उसमें हम रखेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वो क्वेश्चन होंगे, आपके एग्जाम में काफ़ी सफल बनाएंगे। ये हमारी उम्मीद रहेगी कि आप लोग के, मैं ट्रू कह रहा हूँ कि 80 से ले 80 से ऊपर ही आप लोग के मार्क्स आएँ, 80 से लेकर पूरे पूरे हंड्रेड तक। इसी के बीच आप लोगों के इसी के आधार पे हम ई बुक बनाएंगे, यानी कि उसमें टॉप लेवल के क्वेश्चन रखेंगे, लेकिन वो होगी पेड। लेकिन इसके लिए मैं अनाउंसमेंट जल्द करूंगा तो मैं आपको जानकारी दूंगा। और आप लोग बताइए कि पेड वो कोर्स लॉन्च करना चाहिए या फिर वो पेड ई बुक लॉन्च करे या नहीं, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।